गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं तृप्ति दुबे अपने चैनल में आप सबका स्वागत करती हूं। तो आज का जो ये वीडियो है बच्चे, टाइम एंड work का सेकंड पार्ट है। जैसे कि मैंने बताया था पहले वाले क्वेश्चन में, सॉरी पहले वाले पार्ट में हमने छः क्वेश्चन ही देखे थे, बाकी बचे हुए जो चार क्वेश्चन है वो अपन इस वीडियो में कवर करेंगे। तो I hope आपको वीडियो वाला बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अगर कोई बच्चा है जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहा है तो ज़रूर से आप पहला वाला पार्ट देखें, ताकि उसको देखने के बाद ही आपको चीज़ें बहुत आराम से क्लियर होंगी। चलिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर सिक्स की मैं बात कर रही हूँ, क्योंकि पांच क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने करवा रखे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोल रहा है? सिक्स तक हो गया था, सॉरी है ना, सिक्स तक हमने कर लिया था। क्वेश्चन नंबर हम सेवन में पहुंचे हैं। तो सेवन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर सेवन बोल रहा है कि ए किसी कार्य को का एक बटा तीन भाग पाँच दिन में करता है। मैं लिखते चली जाती हूँ और बोलते भी चली जा रही हूँ, अगर क्लियरली विजिबल नहीं है तो आप जो मैं बोल रही हूँ उसको आप सुन सकते हैं। एक बार पूरा क्वेश्चन पढ़ देती हूँ, है ना। ए किसी कार्य का एक बटा तीन भाग पाँच दिन में, बी दो बटे पाँच भाग को दस दिन में पूरा करता है, तो दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में समाप्त करेंगे? बोल रहा है ए नामक एक व्यक्ति है जो किसी काम को, किसी काम का एक बटा तीन भाग को, एक बटा तीन भाग को कितने दिन में करता है? बोल रहा है पाँच दिन में करता है। ठीक है, पहले मैं प्रश्न लिख रही हूँ आप लोग के लिए। वहीं दूसरा व्यक्ति है जिसका नाम है बी, ये जो है उसी काम के दो बटा पाँच भाग को कितने दिन में करता है? बोल रहा है दो बटा पाँच भाग को दस दिन में करता है। ठीक, यही आपका प्रश्न है बच्चे। तो दोनों मिलकर के उसी काम को कितने दिन में करेंगे, यही आपका प्रश्न है। चलिए तो शुरू करते हैं। बोल रहा है जो ए है वो किसी काम के एक बटा तीन भाग को पाँच दिन में करता है, मतलब एक बटा तीन भाग को करने में कितना दिन का समय लग रहा है इसको? पाँच दिन का समय लग रहा है। तो पूरा करने में कितना लगेगा? किसी काम का एक बटा तीन भाग को करने में तुम पाँच दिन का समय लग रहे हो, तो अगर उसी काम को पूरा करना पड़े तो तुमको कितना समय लगेगा? तो पूरा करने में क्या हो जाएगा, पाँच गुणे तीन बटा एक कर लेंगे, मतलब एक बटा जो तीन था उसको ले जा करके हम मल्टीप्लाई के रूप में कर देंगे, तो कितना आ जाएगा, पंद्रह दिन का समय लगेगा। मतलब हमको समझ आ गया कि जो ए है ना उसको किसी काम को पूरा करने में पंद्रह दिन का समय लगेगा। ठीक, दूसरा लाइन क्या बोल रहा है, बी का बोल रहा है। तो बी जो है दो बटा पाँच भाग को करने में दस दिन का समय लेता है। तो सिर्फ उस काम का दो बटा पाँच भाग को करने में ले रहे हैं ना, तो अगर उस काम को उसको पूरा करने के लिए दे दिया जाए तो कितना दिन का समय लगेगा? तो दस गुणित, फिर उल्टा हो जाएगा इधर जाके, ये हो जाएगा पाँच बटा दो, दो एकम दो पंचे, पच्चीस दिन का समय लगेगा। ठीक है, तो बी को पूरा करने में कितना दिन का समय लगेगा, पच्चीस दिन का। यहाँ तक क्या चीजें क्लियर हैं? अब बोल रहा है दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे। फॉर्मूला बेस्ड बता दूं अगर मैं, तो मैंने बताया था कि फॉर्मूला कैसा होता है। अगर दोनों के मिलकर का पूछा जाए तो इसके लिए फॉर्मूला बनता है बच्चे हमारा ए बी बटा ए प्लस बी। तो चलिए ए बराबर आपका पंद्रह है, वहीं बी बराबर आपका पच्चीस है, है ना। और ए प्लस बी बोल रहा है मतलब पच्चीस प्लस या पंद्रह प्लस जैसा आप करना चाहें पच्चीस हो जाएगा। चलिए इसका गुणा करेंगे, गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस पंचे कितना होता है, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस ते पचहत्तर, पच्चीस चौक सौ और पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, हासिल आई बारह, पच्चीस से कम पच्चीस। अब इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ पचहत्तर आ जाएगा। देखो ओवर कॉन्फिडेंस में कि हमको तो सभी आता है बोल करके ये स्टेप करना आप मत भूलिए, चाहे आपको कितना भी मल्टीप्लाई आता है, लेकिन आप ज़रूर से एग्जाम हॉल में उसको करके देखिए, उसके बाद ही बनाइए, क्योंकि हमारे लिए एग्जाम में एक नंबर भी बहुत वैल्यूबल होता है, है ना। चलिए तो ये 375 आ गया। अब यहाँ पर आपको 25 में 15 को जोड़ना है, तो 25 में आप 15 को जोड़ दीजिए, कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, 25 में जब हम 15 को जोड़ेंगे तो कितना आएगा भाई, पाँच पाँच दस के शून्य, हासिल आई एक, ठीक है, और एक हो गया चार, चालीस आ जाएगा क्या हमारा। 25 में जब हम 15 को जोड़ेंगे तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा आपका, 40 आ जाएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब कुछ नहीं है करने के लिए हमारे पास, अब इसको सीधा सॉल्व करना है। तो जिससे कटता हुआ दिख रहा है उससे कटाइए, पाँच से ही कटा देते हैं, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच पंचे पच्चीस, ठीक है। अब किससे जाएगा, अब किसी से जाएगा क्या, नहीं जाएगा। तो क्या करना पड़ेगा आपको, आठ में सीधा पचहत्तर का भाग देना पड़ेगा। आपको ऑप्शन के थ्रू यहाँ पर आंसर लेना पड़ेगा। अगर वहाँ पर ऑप्शन में पचहत्तर बटा आठ लिया हुआ है तो यही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। हम क्वेश्चन नंबर सेवन बना रहे हैं, ठीक। अब नहीं दिया है तो आपको सीधा इसमें भाग देना पड़ेगा। आठ में आप पचहत्तर का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ ते चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पंचे चालीस, आठ छः अड़तालीस, आठ सत्ते छप्पन, आठ आठ चौंसठ, आठ निया बहत्तर, है ना, और ये हो गया तीन। मतलब सीधा सीधा इसका आंसर क्या आ जाएगा, अगर हम लें तो नौ सही तीन बटा आठ, और यही आंसर आया हुआ है। ये सी जी पी एस सी ने इसी आंसर को लिया है और यही ऑप्शन में था। मैंने बताया ना, मैं जितने क्वेश्चन करवाती हूँ ये सारे क्वेश्चन जो है आपके किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं, उन्हीं क्वेश्चन को यहाँ पर करवाया जाता है। तो यहाँ पर जो आंसर था, ऑप्शन था, वो ये दिया गया था। आया क्या समझ में चीज़ें, बिल्कुल क्लियर है, बहुत आराम से हमने समझ लिया, कुछ नहीं करना है। जितना भाग को दिया हुआ है पहले तो आपको उसका पूरा काम को करने में कितना समय लगेगा ये आपको निकाल लेना है। ये दोनों निकल गया, फिर बस आपको फॉर्मूला में वैल्यू रख देना है। क्योंकि जब प्रश्न दोनों का दिया होता है और पूछे कि दोनों मिलकर इस चीज़ को कितने दिन में करेंगे, तब फॉर्मूला लगता है ए बी बटा ए प्लस बी। बस फॉर्मूला में आपको वैल्यू रख देना है, फाइनल आंसर आपके सामने होगा। क्लियर है? चलिए, अगर क्वेश्चन समझ नहीं आया तो बिल्कुल आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं कि मैडम ऐसे में ऐसे कैसे हुआ, तो मैडम बिल्कुल बताएगी, ठीक है। तो आराम से आप पूछेंगे चीज़ों को, और अगर समझ आ गया है तो चैनल को लाइक करना नहीं भूलना है, ठीक है। जितने लाइक्स आएंगे उतने मैं मोटिवेट होंगी और मैं कोशिश करूंगी कि फिर से चीज़ों को और ज़्यादा आराम से आपके सामने रख सकूं। क्लियर? और फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट करें तो फिर से वही बोलूँगी, इस वीडियो का पहला पार्ट आप एक बार जा करके देख लें तो चीज़ें और आसानी से आपको समझ आएंगी, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं अपन। सातवां क्वेश्चन हमारा हो गया, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं क्या बोल रहा है। जनार्दन किसी कार्य का दो बटा तीन भाग को दस दिन में करता है। एक व्यक्ति है जिसका नाम है जनार्दन, वो किसी काम के दो बटा तीन भाग को, अच्छा फिर से मैं बता दूं, ये दो बटा तीन भाग का मतलब क्या समझते हो, तीन है ना, आपको टोटल तीन भाग काम को करना है। टोटल कितना है, तीन भाग काम को करना है, लेकिन आपने सिर्फ दो भाग को ही किया है, इसका मतलब ये होता है।
ठीक है, जैसे कि मान लो मैंने आपको तीन ब्रेड दिए यहाँ पर खाने के लिए, पहला ब्रेड है, दूसरा ब्रेड है, तीसरा ब्रेड, ठीक है। तो मैंने टोटल आपको तीन ब्रेड दिए थे, तो टोटल को हम नीचे में लिखते हैं, हाँ, लेकिन आपने इस ब्रेड का सिर्फ पहला खाया और दूसरा खाया, तो जितना आपने खाया है उसको आप ऊपर में लिखोगे। ये होता है दो बटा तीन। लेकिन आपको खाना कितना था, तीन खाना था, पर आपने खाया दो, ये होता है। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ फोर बाई फाइव, इसका मतलब होता है कि आपको टोटल पाँच काम करने थे, लेकिन आपने सिर्फ चार ही काम किए हैं। आया क्या समझ में? मतलब नीचे में टोटल चीज़ें लिखाती हैं और ऊपर में आपने जितना किया है वो चीज़ें लिखाती है। तो पहले तो ये चीज़ आप क्लियर कर लो। चलिए अब आते हैं हम सीधे पॉइंट की तरफ। मेरे को लगता है अब ये चीज़ आपको समझ आ चुका होगा। तो यहाँ पर लिखा है दो बटा तीन, इसका मतलब क्या समझे कि जनार्दन को टोटल तीन भाग काम करना था टोटल, लेकिन उसने सिर्फ दो ही किया है। ठीक, प्रश्न में क्या बोल रहा है, जनार्दन किसी कार्य का दो बटा तीन भाग को कितने दिन में करता है, दस दिन में करता है। कितने दिन में करता है, दस दिन में। किसी काम का दो बटा तीन भाग को ये दस दिन में करता है। तो बताओ दो बटा तीन भाग को करने में वो दस दिन का समय ले रहा है, तो उस काम को पूरा करने में वो कितना समय लेगा? तो पूरा करने में दस गुणित, इसको इस साइड लाएंगे तो ये जस्ट उल्टा हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, तो दो एकम दो पंचे, वो पंद्रह दिन का समय लेगा। दो बटा तीन भाग को करने में वो दस दिन का समय लिया और उसी काम को पूरा करने में कितना दिन का समय लेता, पंद्रह दिन का समय लेता। आगे क्या समझ में, अब प्रश्न में बोल रहा है कि उसी कार्य के तीन बटा पाँच भाग को कितने दिन में करेगा, तीन बटा पाँच भाग को कितने दिन में करेगा। तो आपको समझ आया क्या कहानी? जनार्दन जो है किसी काम को पूरा करने में पंद्रह दिन का समय ले रहा है। हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, जनार्दन किसी काम को पूरा करने में पंद्रह दिन का समय लेता है, तो उसी काम का कितना, तीन बटा पाँच भाग को करने में कितना समय लेगा। तो फिर से चीजें उधर जाएंगी, लेकिन आप समझेंगे पूरा दिया हुआ है और उसका कुछ परसेंट का पूछ रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में इधर जाकर ये उल्टा नहीं होगा, है ना। ये सीधा क्या हो जाएगा, पंद्रह गुणे तीन बटा पाँच। अभी तक हम उल्टा कर रहे थे, उल्टा क्यों कर रहे थे, क्योंकि कुछ भाग का दिया हुआ था, पूरा का निकालना था, लेकिन यहाँ पर पूरा का दिया हुआ है, कुछ भाग का निकालना है, इसी वजह से इधर जाके चीज़ें उल्टी नहीं होंगी, ठीक है। तो हो गया पाँच एकम और पाँच तिया पंद्रह, मतलब नौ दिन का समय लेगा। आया क्या समझ में? जनार्दन नामक एक व्यक्ति है जो कि किसी काम को पूरा करने में पंद्रह दिन का समय लेता है, पूरा करना है तो पंद्रह दिन का समय ले रहा है, लेकिन उसी काम का अगर उसको सिर्फ तीन बटा पाँच भाग को करना है तो वो उसके लिए नौ दिन का समय लेगा, और यही आपका आंसर हो जाएगा। आगे समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहे हैं देखिए। क्वेश्चन नंबर नाइन बोल रहा है किसी खेत के दो बटा तीन भाग को ए छह दिन में जोत सकता है, बी जो है एक बटा तीन भाग को दस दिन में जोत सकता है, तो दोनों मिलकर के कितने दिन में जोतेंगे? तो सबसे पहली बात हो रही है ए की। जो ए है ना वो किसी खेत के दो बटा तीन भाग को, कितने भाग को? दो बटा तीन भाग को कितने दिन में जोत सकता है बोल रहा है? छह दिन में जोत सकता है। ठीक है, कितने दिन में? छह दिन में। तो किसी खेत का दो बटा तीन भाग को जोतने में उसको छह दिन का समय लग रहा है, तो पूरा करने में कितने दिन का समय लगेगा? पूरा भाग को करने में कितने दिन का समय लगेगा? तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको उल्टा लाना पड़ेगा और ये हो जाएगा तीन बटा दो, तो दो एक कम दो तीन छः, पूरा करने में उसको नौ दिन का समय लगेगा भाई। ठीक, किसको? ए को। अब बात कर लेते हैं बी की। बी क्या बोल रहा है? बी जो है किसी खेत के एक बटा तीन भाग को दस दिन में जोत सकता है, एक बटा तीन भाग को दस दिन में जोतता है। ठीक है, तो पूरा भाग को कितने दिन में जोतेगा? तो इसका भी सेम है, दस इधर जाएगा तो तीन हो जाएगा, तीस दिन में जोतेगा ये भाई। ठीक, अब यहाँ से कहानी हमारी समझ आ गई। ए जो है पूरा खेत को जोतने में सिर्फ नौ दिन का समय लेगा, वहीं जो बी है वो पूरा खेत को जोतने में तीस दिन का समय लेगा। यही बोल रहे हैं ना, यही बोल रहा है। तो अब प्रश्न हमारा बोल रहा है दोनों मिलकर कितने दिन में जोतेंगे, तो हमारा फॉर्मूला सीधा यहाँ पे लगा दो, ए बी बटा ए प्लस बी। अगर दोनों मिलकर पूछा है तो हमको यही करना होता है। तो नौ गुणित तीस और बटे में आ जाएगा नौ प्लस तीस। अब इसका आप वैल्यू निकाल सकते हैं, नौ तिया सत्ताईस, ये हो गया दो सौ सत्तर और तीस में नौ को जोड़ेंगे तो ये हो गया उनतालीस। अब आपको इसमें भाग देना है, किसमें किसमें जा रहा है आप देखिए, उसके बाद फाइनल जो आंसर है वो आपके सामने होगा। आगे क्या चीज़ें समझ में आपको? चले, कहीं पर कुछ मिस्टेक तो नहीं हो रहा है हमारा, सब चीज़ क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। चलिए एक बार फिर से प्रश्न मैं आपको बता दूं, ए जो है वो दो बटा तीन भाग को छः दिन में करता है, वहीं जो बी है वो एक बटा तीन भाग को दस दिन में करता है। तो पूरा काम करने में उसको कितना समय लगेगा? तीस दिन का ही समय लगेगा। अब ए भी आ गया हमारे पास, बी भी आ गया, हम इसका वैल्यू निकालेंगे, सीधा यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। ये हुआ आपका कॉन्सेप्ट वन, है ना, जो मैं फॉर्मूला बेस में बताई हूँ आपको। आप एक कॉन्सेप्ट टू भी बता सकती हूँ, कॉन्सेप्ट टू में भी आप कर सकते हैं। अगर हम डेज की बात कर लें तो यहाँ पर ए हो गया, यहाँ बी हो गया। ए को करने में कितना दिन का समय लग रहा है? दो दिन का। वहीं बी को करने में आपका तीस दिन का समय लग रहा है। ठीक है, और प्रश्न में हमारा समय ही पूछा है, क्या पूछा है समय? तो कार्य क्षमता बराबर जब हम निकालते हैं तो चीज़ें जस्ट उल्टा हो जाती है। तो कार्य क्षमता बराबर हो जाएगा एक बटा नौ और ये हो जाएगा एक बटा तीस। अब आपको इसका लसा निकालना है, नौ और तीस का आप लसा निकाल सकते हैं। नौ और तीस का जब आप लघुत्तम समापवर्तक निकालेंगे तो कितना आएगा? तीन तिया नौ, तीन दहम तीस। फिर से क्या हो जाएगा? तीन से जाएगा तीन एक कम और तीन दहम, अब ये दस से जाएगा तो तीन तिया नौ और नौ दहम नब्बे। इसका जो लस है वो आ जाएगा आपका नब्बे। ठीक है, ठीक, प्रश्न क्लियर है। अब देखो ये हो जाएगा नौ में जब नब्बे का भाग देंगे तो नौ दहम नब्बे और तीस का क्या हो जाएगा? तीस ती या नब्बे, दस का अनुपात तीन है। और प्रश्न में क्या पूछा है? प्रश्न में यही तो पूछा है कि दोनों मिलकर कितने दिन में जोतेंगे, तो हो जाएगा दस धन तेरह, तो तेरह बटा हो गया ये नब्बे। अब चीज़ों को आप सॉल्व करेंगे, आंसर आपके सामने होगा। क्लियर है? चलिए आगे बात कर लेते हैं। चलिए ठीक है, है ना, हमारे इस प्रकार से प्रश्न आपके सामने होगा। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मैं थोड़ा सा क्वेश्चन चेक कर रही थी गाइस कि कहीं पर कोई मिस्टेक तो नहीं है, तो इस रूप में आपका आंसर आ जाएगा। अब आगे बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर दस। हम सबसे लास्ट क्वेश्चन में पहुंच चुके हैं। देखिए क्वेश्चन बोल रहा है ए किसी काम को साठ दिन में करता है। एक व्यक्ति है जिसका नाम है ए, वो जो है किसी काम को करने में साठ दिन का समय लेता है। पंद्रह दिन काम करने के बाद वह उस काम को छोड़कर चला जाता है। शेष काम को बी तीस दिनों में पूरा करता है। दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में करेंगे? बहुत मजेदार प्रश्न है और दिमाग को घुमाने वाला प्रश्न है। ठीक है, प्रश्न में बोल रहा है ए नामक एक व्यक्ति है, किसी काम को पूरा करने में उसको साठ दिन का समय लगेगा, लेकिन वो क्या करता है ना, पंद्रह दिन ही काम करता है और बीच में छोड़ करके चला जाता है। अब उसका जो बचा हुआ काम था उसको बी निपटाता है। तो प्रश्न में यही बोल रहा है कि दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा सा डर लग रहा है प्रश्नों को देख करके, नहीं डरना है, बहुत आराम से चीज़ें डील होंगी। देखिए ए किसी काम को साठ दिन में पूरा कर सकता है। सबसे पहली बात तो हम यही लिखेंगे, ए जो है पूरा करने में किसी काम को कितना समय लेता है, साठ दिन का समय लेता है। आगे क्या बोल रहा है, लेकिन पंद्रह दिन काम करने के बाद वह उस काम को छोड़ करके चला जाता है। तो उसने क्या किया भाई, उसको करना था पूरा साठ दिन तक काम, लेकिन उसने सिर्फ पंद्रह दिन किया। तो मैंने बताया था ना, पूरा करने वाला चीज़ को हम हमेशा नीचे में लिखते हैं। अब जो ए नामक व्यक्ति है उसको साठ दिन तक काम करना था, लेकिन इसने सिर्फ पंद्रह दिन तक काम किया। ठीक, यही लिखते हैं हम, ऐसे ही भिन्न बनाते हैं, है ना। उसको करना था पूरा साठ दिन तक काम, लेकिन उसने सिर्फ इस साठ में से पंद्रह दिन ही काम किया है। ये ए का वैल्यू निकाल रही हूँ मैं। तो आप इसके साथ भी चीज़ें सॉल्व कर सकते हैं, या अगर ये कट रहा है आपको दिख रहा है तो आप इसको कटा दो। पंद्रह एकम और पंद्रह चौक, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह चौक साठ, मतलब एक बटा चार। एक बटा चार आ गया, इसका मतलब क्या समझे? इसका मतलब ये है कि जो ए है ना उसको चार भाग काम को करना था, लेकिन उसने सिर्फ एक भाग काम को ही किया। इसका मतलब ये निकलता है। ठीक है, तो ये आ गया इसका एक बटा चार। अब आगे लाइन क्या बोल रहा है, आगे लाइन बोल रहा है कि जो बी है, है ना, वो शेष भाग को करता है। कितने दिन में करता है? तो तीस दिन में। तो शेष भाग बचा कितना, शेष भाग बचा कितना? मैंने आपको बताया जो ए है उसको पूरा चार भाग काम को करना था, उस चार भाग में से एक भाग काम को ए ने किया, तो कितना भाग बचा?
टोटल चार भाग है, उस चार भाग में से एक भाग काम को ए ने किया है, कितना भाग बचा? तीन भाग ही ना बचा ना। तो जो बी है वो तीन बटा चार भाग काम को कितने दिन में करता है बोल रहा है? तीस दिन में करता है बोल रहा है। क्या यहाँ पर लाइन समझ आई आपको? सबसे पहली बात बोल रहा है ए साठ दिन में पूरा एक काम को करेगा, लेकिन साठ दिन की बजाय वो सिर्फ पंद्रह दिन में करता है। ठीक है, तो इसका हमने वैल्यू निकाला तो चार आ गया। इसका मतलब ये आसान हो जाएगा इसलिए हमने काटा, आप इसके साथ भी बना सकते थे, कोई इशू नहीं था। तो चार भाग काम को करना था, लेकिन ए ने सिर्फ उसमें का एक ही भाग काम को किया, इसलिए हमने वन फोर्थ लिखा। तो बचा कितना? थ्री फोर्थ बचेगा, है ना, तीन बटा चार भाग बचा। उस तीन बटा चार को बेचारा जो बी है वो तीस दिन में निपटाता है। अब देखो बी जो है वो किसी काम के तीन बटा चार भाग को तीस दिन में करता है, तो उसी काम को पूरा करने में कितना समय लेगा? तो पूरा करने में लेगा तीस गुणित, उल्टा हो जाएगा इधर आएगा तो चार बटा तीन, तीन एक कम और तीन दहा, मतलब चालीस दिन का समय लेगा। क्या समझ आया? ए जो है किसी काम को पूरा करने में साठ दिन का समय लेता है, वहीं जो बी है वो किसी काम को पूरा करने में चालीस दिन का समय लेता है। अब प्रश्न में बोल रहा है दोनों मिलकर कितने दिन में पूरा करेंगे। आप सीधा सीधा फॉर्मूला लगा सकते हो, ए बी बटा ए प्लस बी। तो ए बराबर है आपका साठ दिन और बी बराबर है आपका चालीस दिन। पूरा वाला को लेना है ना, आधा आधा को मत ले लेना। अब ए प्लस बी मतलब साठ प्लस चालीस, ऐसे करके आप सीधा वैल्यू निकाल सकते हैं। तो छः चौक छः दूनी बारह, छः तीन अट्ठारह, छः चौक चौबीस, ये हो गया चौबीस सौ, और साठ प्लस चालीस मतलब ये सीधा सीधा आ गया सौ, तो ये जीरो ए जीरो, मतलब दोनों मिलकर उस काम को चौबीस दिन में पूरा करेंगे। ये है इसका वैल्यू। कॉन्सेप्ट वाइज भी निकाल कर देखिए, बहुत आराम से बन जाएगा। आप खुद से निकाल करके देखिए, अगर बन जाता है तो अच्छी बात है, नहीं बनेगा तो कॉमेंट में मुझे बताएंगे, तो लास्ट को मैं कॉन्सेप्ट वाइज भी आपको बताऊंगी। क्लियर है? फिर से बोलूँगी, जो बच्चे इस वीडियो को पहले देख रहे हैं, इसका एक और वीडियो आ चुका है work एंड टाइम का पहला पार्ट, उसको जा करके देखेंगे तो ये वाली जो क्लास है और आराम से आपको समझ में आ जाएंगी। अगर चैनल समझ आता है, मेरा पढ़ाया हुआ चीज़ समझ आता है, तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें, ताकि ऐसी वीडियो और मैं आपके लिए लाती रहूं। तब तक के लिए thank you so much. अच्छा, मेरे इस चैनल पर हर एक चीज़ का तैयारी करवाया जाता है, है ना, चाहे फिर आप पीएससी का प्रिपेयर कर रहे हो, एसएससी का करो, या फिर आप शिक्षक भर्ती का कर रहे हो, या फिर आप टेट या सीटेट का कर रहे हो, हर एग्जाम का यहाँ पर तैयारी करवाया जाता है। तो बेझिझक होकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.